आप ये कह रहे हैं कि बीजेपी की योगी आदित्यनाथ जी की सरकार फ्लॉप रही, लेकिन अगर हम Corona काल को ही लेते हैं, जिस तरह से दिल्ली में स्थिति खराब हुई या महाराष्ट्र और केरल में अभी भी खराब है, उसकी तुलना में, और खास तौर से क्योंकि उत्तर प्रदेश में स्वास्थ्य को लेकर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो साधारण तौर पे कमजोर माना जाता है, ऐसे में आपको नहीं लगता कि जितने सक्रिय योगी जी खुद थे या लगातार उनकी तरफ से बीजेपी की तरफ से एफर्ट किया गया, उससे उत्तर प्रदेश की जितनी स्थिति खराब हो सकती थी उतनी नहीं हुई और काफी हद तक मैनेज कर लिया गया?
जिस समय पहली वेव आई थी उस समय लॉकडाउन कैसे किया? मजदूर चलते चलते अपने घर पहुंचे, क्या सरकार इंतजाम नहीं कर सकती थी घर पहुंचाने तक? जिन लोगों की जान गई उनकी क्या मदद की सरकार ने? नब्बे से ज्यादा मजदूर इस उत्तर प्रदेश में चलते चलते घर पहुंचने से पहले उनकी जान चली गई, कोई सरकार ने मदद नहीं की। और जब पहली वेव आई थी क्या सबक सीखा सरकार ने? आपने एक टीम बना ली, टीम के साथ बैठ करके आप लगातार समीक्षा करते थे, और फिर जब वेव टू आई कोरोना वायरस से कितने लोगों की जान गई। हमें दुख है इस बात का कि जिन परिवारों ने अपने परिवार के सदस्यों को खोया, अभी भी दुख है उनके अंदर, दुख कम नहीं हुआ उनका, परेशानी है उनके अंदर। घर का सदस्य कौन चला गया और कितनी जल्दी चला गया, कौन जिम्मेदार था इसके लिए? क्या सरकार जिम्मेदार नहीं थी? जो दवाइयां थी क्यों सरकार नहीं उपलब्ध करा पाई? जो बिस्तर थे, बेड थे अस्पतालों में, वो क्यों नहीं करा पाए, बिस्तर उपलब्ध क्यों नहीं करा पाई सरकार? और फिर ऑक्सीजन की कमी, क्या लोग अपने ऊपर छोड़ दिए गए? लोगों को छोड़ दिया गया, जाइए अपना इंतजाम खुद कर लो। क्या तस्वीरें सबने नहीं देखी कि लोग भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, सिलेंडर का इंतजाम कर रहे हैं, लोगों की जान जा रही है? ये तमाम शमशान घाटों में लगातार जलती रहे लोग, लाशें जली हैं, उसका जिम्मेदार कौन है? इतने इनह्यूमन, और ऐसी कभी भी सरकार उत्तर प्रदेश में नहीं देखी होगी जो सरकार ने काम किया, बर्बाद कर दिया उत्तर प्रदेश को। उसके लिए जिम्मेदार कौन है?
पर यह तो सौ साल में एक बार आई आपदा है। ऐसे में अगर कोई माने कि किसी भी सरकार में, अमेरिका जैसे देश में जहां पे हेल्थ सेवाएं भारत से बहुत बेहतर हैं, वहां पे भी स्थिति खराब।
क्या सौ साल में एक बार ताली और थाली बजाओगे आप? क्या आप कोरोना को थाली बजा के भगाओगे आप? ये आप अपने सौ साल के अनुभव से नहीं सीखा आपने? जो दुनिया में चल रहा था क्या उसका अनुभव नहीं ले सकते थे आप? जिस तरीके से दुनिया ने चीजों को अपनाया, तमाम गाइडलाइंस थी, तमाम प्रोटोकॉल्स थे, क्या आपने नहीं अपनाया? क्यों नहीं अपनाया? जिम्मेदार कौन है उसके लिए?